आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी equivalent Fraction. Equivalent Fraction को हम दो तरीके से ढूंढ सकते हैं, मल्टीप्लाई करके या डिवाइड करके। दोनों तरीकों को मैंने इसमें एग्जाम्पल देकर डिस्कस किया है और सबसे इजी ट्रिक इसमें आपको बताई है। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए। आपको प-, मुझे पक्का विश्वास है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। You are welcome to N M creative learning channel. Let us start the. आज इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ equivalent Fraction. Equivalent Fraction का मतलब होता है जो फ्रैक्शन दिया गया है जिसके इक्विवेलेंट आपको निकालना है उसके बराबर की वैल्यू का ही दूसरा फ्रैक्शन बनाना। जैसे आपको यहाँ मैंने ये पिक्चर्स दिखाई हैं, इन्हें देख के आपको समझ में आ जाएगा। आप ये जानते हो कि जो न्यूमरेटर होता है, अ, वो, अ, ऊपर लिखा जाता है, नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है। तो जब भी इस तरीके से शेडेड पार्ट होते हैं, जो टोटल पार्ट्स हैं वो नीचे डिनोमिनेटर बनते हैं और जिनको हम काउंट कर रहे हैं वो ऊपर न्यूमरेटर बनते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर, अ, टू पार्ट्स हैं, वन और टू, टू नीचे आया। ग्रीन पार्ट अब इसमें देख रहे हैं तो ग्रीन वन पार्ट है तो वन अपॉइंट टू हो गया। अब हम ये देखते हैं there are four parts, one two three four, total parts नीचे आए, ग्रीन पार्ट्स आर टू, तो टू अपॉइंट फोर हो गया। अब इसमें आप टोटल पार्ट देखेंगे सिक्स, और जो ग्रीन पार्ट्स हैं these are three, वो थ्री हैं तो ये ऊपर आ गया। इसमें एट पार्ट्स हैं टोटल, और जिसमें से कि one two three four, four green है, और जो टोटल एट पार्ट्स हैं वो डिनोमिनेटर बन गए। इसमें one two three four five, five green parts हैं और टोटल पार्ट्स हैं टेन। आप देख रहे हो यहाँ वन अपॉइंट टू है, अ, इसमें यहाँ वन अपॉइंट टू है, यहाँ टू अपॉइंट फोर है, थ्री अपॉइंट सिक्स है, फोर अपॉइंट एट है, फाइव अपॉइंट टेन है। आपको लगेगा कि ये डिफरेंट होंगे, लेकिन अगर आप पिक्चर को ध्यान से देखो सब में हाफ पार्ट ही ग्रीन है तो उतना ही पार्ट बनेगा। अब अगर इन्हें आप, अ, काट के देखें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि सब वन अपॉइंट टू ही हैं। ये टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये वन अपॉइंट टू हुआ। यहाँ पे थ्री अपॉइंट सिक्स है, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स।
यहाँ फोर अपॉन एट था, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। यहाँ फाइव अपॉन टेन था, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन। तो ये हैं इसके equivalent Fraction. और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, इसमें पिंक कलर को देखते हैं। यहाँ फोर पार्ट्स हैं, पिंक है वन, तो ये हो गया फोर, वन अपॉन फोर। यहाँ अब आप देख रहे हैं कि टू है पिंक पार्ट्स, टू, और जो टोटल पार्ट्स हैं वो है एट, टू अपॉन एट हो गया। इसमें आप टोटल पार्ट देख रहे हैं वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव नीचे आया, इन फाइव में से वन ब्लू है। और यहाँ पर total parts one two three four five six seven eight nine ten, ten है और टू आपके देख रहे हैं आपकी ब्लू पार्ट्स हैं। अब आप ये आप समझ ही रहे हो कि इसमें इक्वल पार्ट्स हैं। ये देखो पिंक वाले इक्वल है, उतना ही शेयर ये है, जितना ये इतना ये है। फ्रैक्शन को आप काटेंगे तो आपको आंसर यही मिलेगा, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, वन अपॉन फोर आया, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, वन अपॉन फाइव आया। तो इससे हम समझ सकते हैं कि ये सब इक्विवेलेंट हैं। यहाँ पर कुछ और एग्जाम्पल भी दिए हैं। यहाँ पे ऑरेंज जो ऑरेंज पार्ट है वन और टोटल है थ्री, वन अपॉन थ्री। यहाँ पे ऑरेंज टू पार्ट्स हो गए और टोटल हैं सिक्स। यहाँ पर ये थ्री हो गए ऑरेंज पार्ट्स और इसमें one two three four five six seven eight nine, ये नाइन हो गए। अब इन्हें हम अगर काटते हैं, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, वन अपॉन थ्री आया, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। तो आप देख रहे हो कि ये सब इक्वलेंट हैं। वन मोर एग्जाम्पल, इसमें टू पार्ट्स पर्पल हैं और टोटल पार्ट्स है थ्री। इसमें purple part one two three four, four है और जो वाइट पार्ट है, सॉरी जो इसमें फोर पार्ट्स हैं वो पर्पल हैं और जो टोटल पार्ट्स हैं वो हैं सिक्स। यहाँ पर one two three four five six, six हैं पर्पल पार्ट्स, सिक्स के बाद सेवन एट नाइन, नाइन हैं टोटल पार्ट्स। अब इनको अगर हम आ, काटते हैं, टू टू जा फोर, टू थ्री जा six, two upon three same answer है, टू थ्री जा सिक्स, थ्री टू जा, टू थ्री जा सिक्स, टू का टेबल इसमें नहीं चल पाएगा, थ्री का, क्योंकि नाइन में भी सेम टेबल चलना चाहिए। थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, तो सबका टू अपॉन थ्री इसमें आंसर आ रहा है। आप देख रहे हैं पार्ट भी उतना ही शेडेड है। तो ये equivalent Fraction कहते हैं।
Fraction निकलता
दो तरीके से, या तो मल्टीप्लाई करके और या फिर डिवाइड करके। चलिए एग्जाम्पल से मैं आपको समझाती हूँ।
आप यहाँ पर देख रहे हैं थ्री अपॉन फाइव के हमें equivalent Fraction निकालने हैं। मल्टीप्लाई करने के लिए आप डिनोमिनेटर न्यूमरेटर दोनों को टू से मल्टीप्लाई करिए सबसे पहले। तो थ्री टू जा सिक्स, ये आप देख रहे हैं थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, तो सिक्स अपॉन टेन आ गया। अब थ्री से मल्टीप्लाई करिए आप थ्री अपॉन फाइव को ही, तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, नाइन अपॉन फिफ्टीन। अब फोर से करिए, थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी आ गया। तो ये सारे थ्री अपॉन फाइव के equivalent Fraction हैं। अगर चेक करना हो तो इनको काट के देखिए टेबल से, थ्री अपॉन फाइव ही आंसर आएगा। मैं आपको बताती हूँ, एग्जाम में आपको करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इक्विवेलेंट अगर फ्रैक्शन है तो आपको केवल फ्रैक्शन ही राइट करना है। ये मैं केवल चेक करने के लिए आपको बता रही हूँ। तो जैसे कि सिक्स में और टेन में टू का टेबल चलेगा, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, थ्री अपॉन फाइव आया। इनमें दोनों में थ्री का टेबल चलेगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री अपॉन फाइव आया। इनमें फोर का चलेगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व और फोर फाइव जा ट्वेंटी, है ना थ्री अपॉन फाइव। तो इस तरीके से आप ये बात दिमाग में रखिए कि जब भी आपको equivalent Fraction निकालना हो, जितने भी निकालने के लिए कहे गए हैं, पहले दोनों को, न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए, वो एक बन गया, फिर थ्री से कर लीजिए, वो सेकंड बन जाएगा, फिर फोर से कर लीजिए। ऐसे जितने बनाने हो उतने आगे आगे आप नंबर से मल्टीप्लाई करते चले जाइए। एक एग्जाम्पल मैं देके और आपको और समझा रही हूँ। यह टू अपॉन सेवन, इसका हमें इक्विवेलेंट निकालना है, तो हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो टू टू जा फोर और टू सेवन टू जा फोर्टीन। अब थ्री से किया, टू थ्री जा सिक्स, ये सिक्स आ गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो सिक्स अपॉन ट्वेंटी वन। फोर से किया तो टू फोर जा एट और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब फाइव से किया, टू फाइव जा टेन एंड सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो टेन अपॉन थर्टी फाइव आ गया। चेक करने का तरीका वही है, आप फोर अपॉन फोर्टीन को करेंगे तो टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, तो यही इसमें काट के इसको आएगा। इसमें थ्री का टेबल चलेगा, थ्री टू जा सिक्स और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो आप ये देख सकते हैं इसमें इसमें फोर ही चलेगा, फोर टू जा एट एंड फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। इसमें फाइव चलेगा, फाइव टू जा टेन एंड फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। है ना इक्विवेलेंट, मैजिक है ना ये। हाँ, याद रखना है आपको ये।
टेबल होगा जिस जो दोनों में चल जाए, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। जैसे हमने twenty eight upon fifty six देखा, तो इसमें कौन सा टेबल ऐसा है कि जो दोनों में चल जाए, तो टू से आ, तो आ, यहाँ पे हम करके देखेंगे अब टू वन जा टू और टू फोर जा एट, तो फोर्टीन आ गया। टू टू जा फोर और टू एट जा सिक्सटीन, ये ट्वेंटी एट आ गया।
अब इसमें थ्री तो देखो नहीं चलेगा क्योंकि थ्री के टेबल में तो ट्वेंटी एट आते ही नहीं है, तो हम फोर का चलाएंगे। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, सेवन आ गया, और फोर वन जा फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये फोर्टीन टाइम चल गया। अब ट्वेंटी एट में फाइव भी नहीं चल सकता क्योंकि उसमें तो जीरो और फाइव होना चाहिए लास्ट में। सिक्स भी नहीं चलेगा, सिक्स के टेबल में ट्वेंटी एट आते ही नहीं है क्योंकि सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी ये होता है, तो सेवन का चलेगा। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट एंड सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। तो ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। I think ये समझ में आ गया होगा। मल्टीप्लाई वाला इजी लगता है मल्टीप्लाई से करिए, डिवाइड वाला इजी लगता है डिवाइड से करिए। कभी कभी क्या होता है कि न्यूमरेटर गिवन होता है। आप ये देखिए कि थ्री का टेबल फिफ्टीन में कितने टाइम्स चल सकता है। थ्री का टेबल फिफ्टीन में कितनी बार चलते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है। और अब डिनोमिनेटर को भी आप उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब जो इन दोनों को आ, आपको पता चला है कि कितने टाइम्स है, उसी सेम नंबर से आपको डिनोमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करना है। तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो ये हुआ इसका आंसर। ओके, चलिए एक और चेक करते हैं। अब यहाँ टू अपॉन फाइव है और इन्होंने डिनोमी न्यूमरेटर दिया है ट्वेंटी। अब हम टू का टेबल ट्वेंटी में चला के देखेंगे टेन टाइम्स चलेगा। तो अब दोनों को हम न्यूमरेटर को भी डिनोमिनेटर को भी टेन से ही करेंगे। तो टू टेन जा ट्वेंटी और फाइव टेन जा fifty. So this is the answer. Okay, कभी कभी डिनोमिनेटर दिया हुआ होता है, तरीका सेम है बिल्कुल, कि आप जो डिनोमिनेटर है उसको टेबल देखिए चला के ये कितने टाइम चलेगा, सिंपली डिवाइड करके देख लीजिए।
कभी क्या होता
अगर जैसे ये बिग नंबर है तो आप डिवाइड करके देख लो भाई, पता चल जाएगा आपको। टू थ्री जा सिक्स और वन थ्री जा थ्री, थ्री टाइम चलेगा, सिक्सटी थ्री। तो अब आप न्यूमरेटर को थ्री से ही मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन थ्री जा sixty three, this is the answer. है ना कितना इजी तरीका। वन मोर एग्जाम्पल चलिए डिस्कस करते हैं। वन अपॉन थ्री और इसमें हमें जो उन्होंने दिया है डिनोमिनेटर वो फिफ्टीन है, तो आप इसमें ज़रा मल्टीप्लाई करके देखिए। पहले मैं इस, इसमें हमें इसका फिफ्टीन बना, तो थ्री का टेबल फिफ्टीन में कितने टाइम चला है, फाइव बार चलेगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है। तो फाइव फाइव से मल्टीप्लाई करिए, वन फाइव जा फिफ्टीन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन फाइव जा फाइव और थ्री फाइव जा fifteen. So this is the answer.
आपको समझ में आ गया? प्रैक्टिस करके देखिए। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको रूल ना बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाते हैं और मैथ में कोई वीकनेस आपकी नहीं रहेगी। तो आपको समझ में आ गया है चैप्टर, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगली वीडियो का वेट करिए। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने जा रही हूँ पैरीमीटर और एरिया के बारे में। ओके, चलिए टिल then bye bye.